हेलो दोस्तों, मैं अंजलि एक नया वीडियो लेकर के आई हूँ। वैसे तो आज का वीडियो काफ़ी अलग है क्योंकि एक काइंड ऑफ रिएक्शन वीडियो होने वाला है। वैसे तो मैंने Harry Potter movies बहुत बार देखी है, ये मेरी one of the most favourite series में से एक है, इसलिए मैंने इसकी सारी novels भी पढ़ी है, या तक कि एड ऑन जो बुक्स आई हैं या वेबसाइट पर जो अलग से इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है वो भी मैंने सारी रिसर्च कर रखी है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस एक्स्ट्रा नॉलेज का यूज़ करूं, इसलिए फाइनली कई दिनों के बाद मैं फिर से Harry Potter सीरीज़ देखने वाली हूँ। So I thought why not to share कि मूवीज़ और बुक्स कैसे अलग हैं, क्या वो चीज़ें हैं जो बुक्स में दी गई और मूवीज़ में नहीं है। बहुत से ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है या इन्फॉर्मेशन है या इवेंट्स रहे हैं जो बुक्स में है पर मूवीज़ में नहीं है। हालांकि फर्स्ट और सेकंड movie काफ़ी कुछ बुक के ऊपर ही बेस्ड है, पर जैसे जैसे मूवीज़ आगे बढ़ती है I think मेरा काम वैसे वैसे थोड़ा टफ होता जाएगा। But for right now we are talking about first movie, so let's get started. Okay, ये Dumbledore का डिल्यूमिनेटर, इसका बाद के पार्ट में बहुत इंपॉर्टेंस दिखाया गया है। movie की स्टार्टिंग ही एक्चुअली फर्स्ट चैप्टर के आधे कंप्लीट हो जाने के बाद से होती है। स्टार्टिंग में बताया है कि वर्नॉन कौन है, डर्सलीज कौन है, कैसे वो खुद को नॉर्मल कहते थे और कैसे उनका लिली या जेम्स इन लोगों से रिलेशन था पर उनकी वो कभी बात नहीं करते थे। और वर्नॉन डर्सली जो है वो ग्रनिंग्स नाम की ग्रिल कंपनी में काम करते थे। और बेसिकली जो चैप्टर शुरू होता है वो दिन कैसे अलग था, मतलब उस दिन सारे लोग ऐसे चोगे में घूम रहे थे और बहुत ही जश्न सा मना रहे थे और वो डिडलस डिगल वो तो वर्नॉन को हक भी कर लेता है। तो वो दिन काफ़ी कुछ अलग था उनके लिए। और वो बाद में जाके पिटूनिया से कंफर्म भी करते हैं कि वो उसकी बहन के लड़के का नाम हैरी ही है ना, और वो बहुत डिस्टर्ब रहते हैं उस दिन। न्यूज़ भी बहुत अलग अलग सी आ रही होती है। और मैकगोनिकल दिन भर कैसे डर्सलीज के ऊपर नज़र रखी हुई है, कभी मैप पढ़ते हुए दिख रही है, कभी साइन बोर्ड पढ़ते हुए दिख रही है। ये जो बाइक है हैग्रिड की, ये एक्चुअली सीरियस से वो उधार लेकर के आता है। एक्चुअली ना हैग्रिड को बुक के हिसाब से थोड़ा और लंबा होना चाहिए था, वो कुछ बारह फीट समथिंग का था, पर movie में उसे आठ फीट समथिंग का दिखाया है। पर एक्चुअली movie बनाने के हिसाब से सही भी है। ओह, I love this scene, कैसे सब हैरी से अटैच्ड फील कर रहे हैं। डडली को और पिटूनिया को ब्लॉन्ड होना था। ओके, ज़ू जाने से पहले वाला भी सीन यहाँ पे नहीं दिखाया है। एक्चुअली जब भी डडली का बर्थडे होता था तो हैरी को ना किसी और के यहाँ छोड़ जाते थे, उसको कभी भी ले नहीं जाते थे। डडली और उसके किसी दोस्त को बस साथ में ले जाते थे और हैरी को या तो मिसेस फिग के यहाँ छोड़ जाते थे या किसी और के यहाँ छोड़ जाते थे। और हैरी को मिसेस फिग के यहाँ जाना पसंद भी नहीं था, उनके यहाँ से वो कहता था उसे पत्ता गोभी की बदबू आती है। इस बार तो एक्चुअली क्या होता है कि मिसेस फिग की टांग टूटी हुई होती है, तो इसलिए हैरी को उनके यहाँ तो छोड़ा नहीं जा सकता था और बाकी लोगों के यहाँ भी नहीं छोड़ा जा सकता था, क्योंकि वर्नॉन और पिटूनिया हमेशा ऐसी बात करते थे कि सब लोग हैरी से कितनी नफरत करते हैं, वो भी उसके मुंह पे, जैसे उसको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा हो। और इस बार डडली का दोस्त पियर्स पॉलकिस आने वाला था, जो साथ में ज़ू देखने जाने वाला था। एटिसी ने ये तो बताना चाहिए था कि डडली कैसे हैरी को परेशान करता था। यूजुअली वो हैरी का शिकार गेम खेला करता था, जिसमें वो हैरी को पकड़ के पीटा करता था, और मोस्टली उसमें ऐसे ही होता था जैसे पियर्स पॉलकिस है तो वो हैरी का हाथ पीछे से पकड़ के रखता था ताकि डडली उसके नाक पे मुक्का मार सके। मतलब हैरी के साथ बहुत बुरा बिहेव करते थे वो लोग।
एक्चुअली हैरी के साथ ना और भी बहुत अजीब अजीब सी चीज़ें होती थी यूजुअली, जैसे कि लोग उसको कई दफ़ा दिखते थे, उसको देख के हाथ हिलाते थे और फिर गायब हो जाते थे, या फिर उसके सामने सिर झुका लेते थे। या हैरी के साथ कुछ और भी ऐसे अजीब से इवेंट्स हुए थे, जैसे उसके एक बार कोई टीचर थे उसकी विग ब्लू हो गई अपने आप, और एक बार हैरी चिमनी पे पहुंच गया था जब वो डडली लोगों से बचने की कोशिश कर रहा था। और एक बार ऐसा भी हुआ था कि पिटूनिया ज़बरदस्ती हैरी को डडली का एक पुराना गंदा सा ऑरेंज स्वेटर पहनाने की कोशिश कर रही थी, पर जैसे जैसे वो स्वेटर उसको ज़बरदस्ती पहनाती गई वैसे वैसे वो स्वेटर और सिकुड़ता गया, और सिकुड़ते सिकुड़ते वो इतना सिकुड़ गया कि वो बस ग्लव्स जैसा बन गया और उसको स्वेटर जैसा नहीं पहना जा सकता था। बट movie में मतलब कुछ ग्लिम्सेस भी नहीं दिखाए हैं कुछ अजीब होने के। एक्चुअली मुझे ऐसा फील हो रहा है कि बुक के कंपेयर में डडली तो बेचारा गाय लग रहा है movie में। अच्छा ये सब तो काफ़ी कुछ बुक जैसा ही है, ऑलमोस्ट थोड़ा बहुत इधर उधर है। जैसे डडली और पियर्स को आइसक्रीम दिलाई जाती है पर हैरी को नहीं दिलाई जाती, पर आइसक्रीम वाली पूछ लेती है कि बेटा तुम्हें क्या चाहिए, तो वर्नॉन को ज़बरदस्ती उसे दिलाना पड़ता है। अच्छा पता है बुक में ना ये ग्लास वापस नहीं आता, बस गायब हो जाता है, इसमें जैसे वापस भी आ गया। यार देखो जैसे हैरी हंस रहा है ना, ये बहुत गलत है, साफ लग रहा है कि ये काम उसी ने ही किया, मतलब वर्नॉन का सोचना कि ये हैरी ने किया गलत नहीं था। इस इवेंट के बाद ना बुक में बहुत लंबा टाइम गुजर जाता है। डडली अपने सारे खिलौने तोड़ चुका होता है जो उसको बर्थडे पे मिले थे, और वो बेचारी मिसेस फिग जिसकी ऑलरेडी टांग टूटी हुई थी, डडली एक बार और उसके ऊपर अपना स्कूटर चढ़ा देता है और इस कारण वो फिर से बेचारी उसको चोट लग जाती है। अच्छा ये हैरी के देखो कपड़े डाई किए जा रहे हैं। एक्चुअली जब न्यू स्कूल में जाना था तो हैरी को दूसरे स्कूल में डाला गया और डडली को स्मेल्टिंग्स में डाला गया, जहाँ से वर्नॉन अंकल ने खुद भी पढ़ाई की थी, अमीरों का स्कूल था वो। एक्चुअली हैरी ना बहुत डर भी जाता है कि पहले ही उसके पुराने स्कूल में कोई दोस्त भी नहीं था, डडली के कारण सब डरते थे, और वो ऐसे ढीले ढाले कपड़े पहनता था क्योंकि उसको डडली के पुराने कपड़े दिए जाते थे, और ये बहुत पतला सुकड़ा सा था और डडली बहुत हैवी था। पर जब उसके ये यूनिफॉर्म डाई हो रही होती है तो हैरी फिर से ऐसा हो जाता है कि हे भगवान क्या होगा मेरे साथ, क्योंकि अब नए स्कूल में भी सब मेरा मजाक उड़ाएंगे कि मैंने कैसे किसी और के कपड़े पहन रखे हैं। यार ये गलत दिखाया है। एक्चुअली डडली ने भी लेटर नहीं पढ़ा था, वर्नॉन ने ना डडली को लेटर दिखाया ना हैरी को दिखाया, सिर्फ पेटूनिया को दिखाया था। और डडली लुक तो ऐसे दे रहा है जैसे पता नहीं उसे Hogwarts और मैजिक के बारे में ऑलरेडी कितना पता हो। एक्चुअली वो लोग ना बीच में मोटल में भी जाके भी रुकते हैं, वहाँ पे रात में वो लोग नाइट स्टे करते हैं, और अगले दिन जब वो सुबह निकलने को होते हैं तो रिसेप्शनिस्ट आकर के बोलती है कि देखो Harry Potter के नाम पे इतने सारे लेटर आए हुए हैं, पर वो सारे लेटर छोड़ के वहाँ से निकल जाते हैं। और एक्चुअली वो इस वाले हट में ना नाव से जाते हैं। या this is so emotional scene, ये मतलब बुक से बेटर है। और ये हैग्रिड आ गया। हैग्रिड एक्चुअली बुक में पहचान जाता है कि वो डडली है, वो हैरी नहीं है, या वो डडली को हैरी कर रहा है। हैग्रिड की छतरी, इसमें वो टूटी हुई शायद से वॉन्ड होती है। बुक में ना वो अपनी जेब से बहुत सारी चीज़ें निकालता है, जैसे कबाब और पता नहीं क्या क्या। ये मोस्ट फेमस सीन में से एक रहा है।
देखा ये अजीब घटनाएं वही हैं, जैसे विग ब्लू हो जाना। अच्छा, यहाँ पे ना हैग्रिड Dumbledore को वापस एक लेटर भेजता है कि हैरी मिल गया है, और हैरी उस टाइम पे ना फर्स्ट टाइम उल्लू का यूज़ देखता है कि कैसे उससे लेटर भेजा गया है।
A car crash?
एक्चुअली हैग्रिड इसी टाइम पे ही हैरी को बता देता है कि Voldemort कौन था और उसने कैसे उसके पेरेंट्स को मार दिया और उसके पेरेंट्स कितने अच्छे थे, हेड बॉय हेड गर्ल थे, और ये भी कि कैसे उसे थर्ड ईयर में Hogwarts से निकाल दिया गया था। एक्चुअली वो रीज़न नहीं बताता, बस ये बताता है कि उसे निकाल दिया गया था और उसे जादू करने की मनाही है। अच्छा, मैं तो ये भूल ही गई थी, ये लोग रात में ही यहाँ से निकल गए। एक्चुअली बुक में ना वो रात में नहीं निकलते, रात में वो वहीं सोते हैं। हैग्रिड हैरी को अपना ओवरकोट दे देता है जिसको ओढ़ के हैरी सो जाता है, और अगले दिन जब उठता है तो उसको एक्चुअली ऐसा लगता है कि वो एक ड्रीम देख रहा था, ये सब रियलिटी में नहीं है। पर जब वो उठता है और उसके ऊपर से कोट गिरता है तो उसे रियलाइज़ होता है कि ये तो सब कुछ सच में हुआ है। वो लोग एक्चुअली नाव से नदी पहले पार करते हैं, जिस दौरान हैग्रिड उसे बैंक के बारे में और मिनिस्ट्री के बारे में और गॉब्लिन्स के बारे में बताता है। फिर हाँ, वहाँ से ये लोग सबवे होते हुए डैगन अली जाते हैं। ओके, यहाँ पे ना एक्चुअली बुक में बताया गया है कि कैसे मगल्स का ध्यान ही नहीं जाता कि वहाँ पे लीकी कॉल्ड्रॉन है। उन्हें आसपास की दुकानें दिखती है और उनको वो दिखता ही नहीं कि वहाँ पे कोई एक पब भी है। पर ये movie में भी इंटरेस्टिंग दिखाया है कि पहले साइन बोर्ड नहीं होता और जब कोई Wizard पास में आया तो देखो साइन बोर्ड में डिस्प्ले हो गया लीकी कॉल्ड्रॉन। यहाँ पे डिडलस डिगल मिलता है जब हैरी कहता है कि वो लोग पहले भी मिले हैं, और ना डिडलस बहुत खुश भी हो जाता है कि हैरी को याद है। अच्छा, ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। बुक में बताया है कि क्विरल ने यहाँ पे पगड़ी नहीं पहनी थी और हैरी से हाथ भी मिलाया था। और हैग्रिड भी बताता है कि कैसे क्विरल बहुत इंटेलिजेंट हुआ करते थे, फिर वो प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए निकल गए और जंगल में गए, और जंगल से जब से वापस आए तब से ऐसे डरे हुए और हकलाने वाले बन गए हैं। मुझे एनिमेशन बहुत पसंद है, ऐसा फील होता है कि एक्चुअल wizarding world ही है।
Here's your money, Harry. Gringotts.
जब वो ग्रीन गॉट में ऐसे नीचे जाते हैं ना तो हैग्रिड को एक्चुअली बुक में उल्टी आने लगती है, और वो गॉब्लिन से कहता भी है कि गाड़ी थोड़ी स्लो चलाना, पर गॉब्लिन कह देता है कि गाड़ी एक ही स्पीड से चलती है। अच्छा, पैसे निकालने के बाद एक्चुअली हैरी सबसे पहले मैडम मेलकिन की शॉप पे जाता है और जहाँ पे उन्हें ड्रेको मिलता है। वहाँ पे ही ड्रेको उसको मतलब कुछ खास पसंद नहीं आता, क्योंकि ड्रेको ऑलरेडी उससे प्योर ब्लड होने की और मगल बॉर्न होने की और विजर्डिंग फैमिली तक की स्टडीज़ को रखना चाहिए इसकी बात करता है। इसके अलावा वो हैग्रिड को ऐसा भी बोल देता है कि ये तो बहुत बेवकूफ़ है और अपने ही हट में आग लगा देता है, तो हैरी को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। और वही उसको स्लिदरिन और हफलपफ वगैरह हाउस के बारे में भी बताता है कि कैसे वो स्लिदरिन हाउस में जाना चाहता है और अगर उसे हफलपफ में भेजा गया तो वो तो स्कूल ही छोड़ देगा। और फिर उसके बाद हैरी हैग्रिड से पूछता है कि ये सब क्या चीज़ है, और हैग्रिड उसे बताता है कि स्लिदरिन में जाने से बेटर है कि हफलपफ में चले जाओ। अच्छा, इसके बाद हैरी सारी शॉपिंग करता है, फिर वो वॉन की दुकान में जाता है। वॉन की दुकान में एक्चुअली उसको जो छड़ी दी जाती है उसके पहले ओलिवेंडर ना उसके हाथ से लेकर के उसके नोस्टल्स तक का मेजरमेंट लेता है, वो काफ़ी फनी पार्ट है।
हैरी ने ना अपनी वॉन्ड के सेवन गैलियंस दिए थे। wizarding world की करेंसी थी गैलियन, सिकल और नट्स, तो उसमें सबसे ज़्यादा महँगा गैलियन होता था सोने के सिक्के, मतलब वॉन्ड काफ़ी महँगी थी। सारे सामान खरीदने के बाद हैग्रिड हैरी को वापस से सबवे में बिठा देता है और गायब हो जाता है उसको प्लेटफॉर्म की टिकट दे करके। एक्चुअली जब हैग्रिड हैरी को लेने आया था वो थर्टी फर्स्ट जुलाई थी हैरी का बर्थडे, और जो Hogwarts एक्सप्रेस जाती थी वो फर्स्ट सितंबर को जाती थी, यानी बीच में पूरा एक महीना था। तो हैरी वापस डर्सलीज के यहाँ जा कर के रहने लगता है और वो एक महीने वहीं पे ही रहता है और अपनी बुक्स पढ़ता रहता था और फर्स्ट सितंबर आने का इंतज़ार करता रहता था। और एक्चुअली डर्सलीज खुद उसको किंग्स क्रॉस स्टेशन छोड़ के आए थे क्योंकि उन्हें वैसे भी लंदन जाना था, डडली की जो पूंछ उगाई थी उसको ठीक करवाने जाने के लिए, तो खुद उसको वहाँ पे छोड़ के गए थे और उसके बाद फिर उसको वहाँ पे वो मिसेस वीजली मिली।
He's not Fred, I am.
Actually ना फ्रेड और जॉर्ज को थोड़ी कम हाइट का और मोटा होना था। बुक्स में ना फ्रेड और जॉर्ज उसकी ट्रेन में सामान चढ़ाने में भी हेल्प करते हैं और सबसे पहले पहचान जाते हैं और फिर वो जा कर के अपनी माँ, रॉन और जिनी को भी बताते हैं कि वो Harry Potter है। हैरी कंपार्टमेंट से ही छिपकर उनकी बातें सुनता रहता है।
Excuse me.
अच्छा, रॉन आ गया।
Do you mind? Weasley.
Ron ना अपनी फैमिली की सारी डिटेल बताता है हैरी को कि वो कैसे सात भाई बहन हैं, उनके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं। हैरी को हालांकि रॉन की फैमिली बहुत इंटरेस्टिंग लगती है और रॉन को हैरी उतना ही इंटरेस्टिंग लगता है। चॉकलेट फ्रॉग कार्ड्स में हैरी को Dumbledore के अलावा मर्लिन, मॉर्गाना इन लोगों के भी कार्ड्स मिले थे और निकोलस फ्लेमेल का नाम भी उसने Dumbledore के कार्ड में यहाँ ही पढ़ लिया था। हरमाइनी आ गई। एक्चुअली ये गलत है, हरमाइनी ने कोई जादू नहीं किया था और ये अलाउड भी नहीं था, आप स्कूल से बाहर जादू नहीं कर सकते थे। और हरमाइनी इतनी पढ़ाकू, उसको सारे रूल रेगुलेशन पता थे, वो तो बिल्कुल भी नहीं करती स्कूल के बाहर जादू। वाह, Hogwarts जैसा इमेजिन करो बुक में उससे भी ज़्यादा अच्छा दिखाया गया है movie में। पता नहीं क्यों ये सीन में मुझे ना कई बार movie देखने के बाद भी लगता है जैसे वो हाथ स्नेप का है, पता नहीं क्यों।
Ravenclaw. It's true then.
एक सेकेंड, नहीं नहीं, ये जो सीन है ना ये एक्चुअली बुक में ट्रेन में ही हो गया था।
Saying on the train.
ड्रेको हैरी से मिलने आया था ट्रेन में और उससे दोस्ती करना चाहता था, क्रैब और गोयल के साथ वो आया था, पर हैरी क्योंकि उससे पहले ही मिल चुका था और उसको बिल्कुल पसंद नहीं था और वो ट्रेन में भी रॉन की भी बेइज्जती कर देता है, तो हैरी उससे बिल्कुल ही दोस्ती का मना कर देता है। और एक्चुअली ना स्कैबस क्रैब या गोयल की उंगली पे काट भी लेता है क्योंकि वो लोग चॉकलेट खाने की कोशिश कर रहे थे जो रॉन और हैरी ने ली थी। हाँ, यहाँ सॉर्टिंग हैट सॉन्ग भी सुनाती है जिसमें वो चारों हाउसेस के बारे में बताती है। एक्चुअली सॉर्टिंग हैट को जब सिर पे रख देते थे तो वो आंखों को भी ढक लेती थी और फिर वो जो भी बात करती थी वो सिर्फ उस स्टूडेंट को सुनाई देता था और किसी को भी सुनाई नहीं देता था कि क्या बोला उसने। सिर्फ फाइनल जो वो हाउस बताती थी वही ज़ोर से बताती थी। Dumbledore ने चार शब्द भी कहे थे, निटविग, ब्लबर, ऑटमैन और ट्वीट, जो हैरी को बाद में फ्यूनरल के टाइम पे भी याद आता है। मिसेस नॉरिस जिसकी आंख लैंप जैसी होती है, बच्चों की दिली तमन्ना थी कि उसे एक लात मार दिया जाए।
Hogwarts में टोटल 142 स्टेयर केसेस थे और कुछ सीढ़ियाँ फ्राइडे को कहीं और ले जाती थी। एक्चुअली और भी चीज़ें बताई गई है, जैसे दरवाजे, कुछ दरवाजे ऐसे होते थे जो दरवाजे होते ही नहीं थे, दीवारें होती थी, बस दरवाजे होने का नाटक करती थी। और कुछ दरवाजे ऐसे थे जिन पे आपको रिक्वेस्ट करना पड़ता था खुल जाने का, या उस पर गुदगुदी करनी पड़ती थी कि वो खुल जाए।
And down to your left. Girls, the same on your.
अच्छा, बुक में हैरी पार्टी के बाद तुरंत जा कर के सो जाता है। एक्चुअली वो लेट नहीं हुए थे, ये मतलब दिखाया है कि वो दोनों बुद्धू हैं, पर हुआ ये था कि जब वो अगले दिन हैरी कहीं भी जाता था ना तो सारे बच्चे उसे घूरते रहते थे, जानबूझ के साइड से आगे निकल जाते थे और फिर मुड़ करके उसको देखते हुए जाते थे। हैरी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी ये बात। या चाहे जो बोलो, एलन रिकमैन ने ना स्नेप की एक्टिंग तो बहुत ही आउटस्टैंडिंग की थी, ऐसा लगता है पूरे कैरेक्टर में घुस गए हैं।
I can teach you how to brew but not. Harry.
I don't know, sir.
And what is the difference between acid and
यहाँ पे उन्होंने ग्रिफिंडोर के points भी काट दिए थे और मेल्फॉय की तारीफ़ भी की थी।
it will save you from most poison?
यहाँ तक कि नेविल ने गलती की थी, उसकी कुछ कढ़ाई का क्या प्रॉब्लम हो गई थी, और उन्होंने इस बात के लिए भी हैरी के मार्क्स कट किए थे कि उसने नेविल को बताया क्यों नहीं कि वो गलत कर रहा है। यार जो स्नेप का जो पार्शलिटी वाला जो पार्ट है, जो क्रुएलिटी वाला जो पार्ट है, वो तो मुझे लगता है movie में बिल्कुल ही नहीं बताया है।
Rabbit, heartstring hum. Turn this water into rum.
या सीमस के ना ऐसे सीन्स बुक में नहीं है पर movie में डाले हैं, बट बहुत ही इंटरेस्टिंग लगते हैं कि कैसे वो हर जगह ब्लास्ट कर देता है।
When the smoke turns red,
ड्रेको ने ना यहीं पे ही नेविल का रिमेम्बरॉल लेने की कोशिश की थी, पर मैकगोनिकल आ गई थी तो उसने वापस कर दिया था। एक्चुअली ग्रिफिंडोर और स्लिथरिन के सिर्फ दो क्लासेस ही साथ में लगती थी। इन लोगों का ऐसा था कि दो दो हाउस एक साथ पढ़ते थे, तो एक पोशन मेकिंग हो गया और एक फ्लाइंग लेसन था जो सिर्फ ग्रिफिंडोर और स्लिथरिन के साथ में लगती थी, वरना फिर ग्रिफिंडोर की हफलपफ या रेवनक्लॉ के साथ क्लासेस लगती थी। movie में दिखाया कि चारों हाउसेज एक साथ ही पढ़ाई कर रहे हैं। बुक में नेविल ने खुद हड़बड़ाहट में ज़मीन पर पैर मार दिए थे और उसकी झाड़ू सीधी ऊपर उसको ले गई। बल्कि यहाँ तो काफ़ी देर तक उड़ रहा है, और उसमें ऐसा था कि वो सीधा ऊपर की तरफ गया और झाड़ू से फिसल के वो गिर गया। और हैरी ने इतनी कलाबाजी करके गेंद को नहीं पकड़ा था, पर वो गेंद बिल्कुल नीचे आई थी तो उसने बिल्कुल स्पीड में वो नीचे आया और ज़मीन से एक फुट ऊपर उसने रिमेम्बरॉल को पकड़ लिया था, जो कि मैकगोनिकल ने देख लिया उसे। अच्छा, यहाँ पे सब खुलेआम बात कर रहे हैं कि हैरी नया सीकर बन गया है, बल्कि बुक में ओलिवर वुड जो था वो हैरी को सीक्रेट हथियार के रूप में यूज़ करना चाहता था, इसलिए वो किसी को भी नहीं बताता, सिर्फ टीम के लोग जानते थे कि वो टीम में है। बाद में खबर फैल जाती है कि हैरी टीम में है।
Full of yourself. You won't
अच्छा, यहाँ पे ऐसा दिखाया कि हरमाइनी ने ले जाकर के ट्रॉफी रूम में शील्ड दिखाई, बुक में उसने कोई शील्ड नहीं दिखाई थी। एक्चुअली यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग एक सीन था, एक पूरा चैप्टर है मिडनाइट ड्यूलिंग नाम का, जिसमें कि आधी रात में लड़ाई करने की बात होती है। ड्रेको आकर के हैरी और रॉन से कहता है कि हिम्मत है तो मुझसे आधी रात में तुम आकर के जादूगरों की लड़ाई करो, ड्यूलिंग करो।
तो हैरी और रॉन ऑब्वियसली तैयार हो जाते हैं, पर हरमाइनी छुप के उनकी बातें सुन लेती है और रात में जब हैरी और रॉन निकलने वाले होते हैं तो हरमाइनी उनको रोकने की कोशिश करती है, पर बातें करते करते वो लोग फैट लेडी की तस्वीर से बाहर आ जाते हैं और जब वो हरमाइनी वापस जाने को होती है तो फैट लेडी गायब हो जाती है, इसलिए हरमाइनी उनके साथ लग जाती है। और रास्ते में उनको नेविल मिलता है जो कि बाहर ही सो रहा था क्योंकि वो पासवर्ड भूल गया था, तो वो भी इन तीनों के साथ में हो जाता है। और ऑब्वियसली जो ट्रॉफी रूम में जो लड़ाई होनी थी, जो जादूगरों की लड़ाई होनी थी, वहाँ पे ड्रेको आता ही नहीं, वो उसने फंसाने की कोशिश की थी, वो फिल्च को भिजवा देता है और फिल्च से बचने के लिए सबके सब भागते हैं वहाँ से और वो गलती से थर्ड फ्लोर के उस कॉरिडोर में चले जाते हैं जहाँ जाना मना था और उनका फ्लफ़ी से सामना होता है। यानी जैसे movie में दिखाया है ना कि फ्लफ़ी के समय नेविल नहीं है, बुक में एक्चुअली नेविल भी था उस समय वहाँ पे। एक्चुअली इसी टाइम पे ही हैरी और रॉन ने अंदाज़ा लगा लिया था कि जो ग्रीन गॉड से सामान निकाला गया था, जो हैग्रिड ने निकाला था, वो उस चीज़ की ही रक्षा वो कुत्ता कर रहा है। अच्छा, इस इंसिडेंट के बाद ना हरमाइनी ने हैरी और रॉन से बातचीत बंद कर दी थी। रॉन ने उसे रुला दिया। बुक में था कि रॉन थोड़ा परेशान हो गया था कि हरमाइनी रोने लगी है और थोड़ी अपसेट है, क्योंकि वो दिन भर ना किसी और क्लास में भी नहीं आती, इसलिए भी हैरी और रॉन को थोड़ा था कि क्या हो गया। अच्छा, यहाँ पे नेविल बता रहा है कि उसे पार्वती ने बोला है ये, बल्कि बुक में है कि हैरी और रॉन ने खुद सुन लिया था पार्वती को लेवेंडर से बोलते हुए कि हरमाइनी बाथरूम में और रो रही है। यहाँ ये लोग ऐसे ही भागने लगते हैं। बुक में एक्चुअली वो हफलपफ के साथ मिक्स हो जाते हैं जो दूसरे डायरेक्शन में जा रहे होते हैं बच्चे, और फिर वहाँ से वो बेसमेंट की तरफ जाते हैं जहाँ पे ट्रॉल आ गया था। उन्होंने ना यहाँ पे स्नेप को छिपकर थर्ड फ्लोर पे जाते हुए भी देखा था। हैरी और रॉन ट्रॉल को बाथरूम में बंद कर देते हैं और फिर उन्हें हरमाइनी की आवाज़ आती है और फिर उन्हें रियलाइज़ होता है कि हमने क्या कर दिया, फिर उसको वो बचाने के लिए जाते हैं। यार ये गलत बात है, हरमाइनी ने रॉन को नहीं बताया था क्या करना है, वो तो ट्रॉल को देखकर फ्रीज हो गई थी। खुद रॉन ने ही दिमाग लगाया था और उसने अपने दिमाग में आने वाला पहला मंत्र बोल दिया था। points मिलने के बाद हरमाइनी को पहले ग्रिफिंडोर हॉल में भेज दिया गया था, पर वो टावर में उन दोनों का वेट कर रही होती है और तब से उनकी दोस्ती हो जाती है। एक्चुअली हरमाइनी ने ना हैरी की क्विडिच के मामले में बहुत हेल्प की थी, उसको बुक भी दी थी जिससे हैरी को सारे फाउल और रूल्स एंड रेगुलेशन पता चले थे। वो होमवर्क करने में भी हैरी की हेल्प करती थी क्योंकि बहुत ज़्यादा हैरी को प्रैक्टिस करनी होती थी। अच्छा, ये सीन तब आता है जब हैरी रॉन और हरमाइनी महल से बाहर जा रहे और हैरी क्विडिच वाली बुक ले जा रहा था और स्नेप आकर के ज़बरदस्ती ग्रिफिंडोर के points कम कर देता है कि बुक बाहर ले जाना अलाउड नहीं, और उस समय ये लोग देखते हैं कि वो लंगड़ा के चल रहा है। रॉन ये भी कहता है भगवान कर उसे बहुत दर्द हो रहा हो। फिर हैरी एक्चुअली बुक लेने के लिए स्टाफ रूम में जाता है और वहाँ पे वो देखता है कि फिल्च जो है वो स्नेप की मरहम पट्टी कर रहा है और स्नेप वहाँ पे बोलता है कि उसको तीन सिर वाले कुत्ते ने काट लिया है और इस कारण हैरी को रात भर नींद नहीं आती और अगले दिन भी उसका मन बहुत अजीब सा रहता है और कुछ भी नहीं खा पी रहा होता। अच्छा, यहाँ पे तो देखो ये क्लियर दिख रहा है कि जो पैकेट आया है इसमें झाड़ू है। बुक में वो एक स्क्वायर से डब्बे में आया था और किसी को भी पता नहीं था कि उसके अंदर क्या है, बस सब देख रहे थे कि इतना बड़ा क्या चीज़ आया है। और साथ में लेटर आया ही था मैकगोनिकल का जिसमें लिखा हुआ था कि इसको टेबल पे मत खोलना, बाद में खोलना जा करके।
ली जॉर्डन ने बहुत ही अच्छी कमेंट्री की थी, खासकर एंजेलिना जॉनसन को लेकर जिसको वो पसंद करता था। एक्चुअली एक बहुत ही मेजर डिफरेंस है बुक और movie में। अब ऑब्वियसली टाइम लिमिट है, इसलिए movie में सिर्फ एक ही क्विडिच मैच दिखाया है, बल्कि बुक में क्विडिच मैच कई बार होता है। एक तो सारे हाउसेस के बीच में होता है, फिर जो विनर होने वाले होते हैं उनके बीच में भी होता है, फिर फाइनली एक विनर होता है। तो ठीक है, पहला मैच जो था वो तो ग्रिफिंडोर और स्लिथरिन के बीच में ही था, पर बाद में फिर दूसरे हाउसेस के साथ भी मैच होता है। बुक में एक्चुअली हैरी की झाड़ू उसको बस ऊंचाई और ऊंचाई पे लेती जाती है, मतलब वो ऐसे हिचकोले नहीं खा रही होती पहले, वो सीधे ऊपर हाइट पे ले जाती है और तभी सबका ध्यान चला जाता है कि हैरी की झाड़ू के साथ गड़बड़ है। और इसी कारण फ्रेड और जॉर्ज उसके नीचे नीचे घूमते रहते हैं कि अगर हैरी झाड़ू पे से गिर गया तो वो उसको नीचे पकड़ लेंगे। और इस चीज़ का फ़ायदा उठा करके स्लिथरिन वाले धड़ाधड़ पाँच गोल कर देते हैं। हरमाइनी ही क्विरल को टक्कर मारती हुई जाती है। क्रिसमस वाला चैप्टर भी बुक में थोड़ा लेंदी था कि कैसे वो तीनों फ्लेमेल के बारे में क्लासेस के बीच में लाइब्रेरी जाते थे और ढूंढते थे, Hogwarts में प्रिपरेशन कैसी चल रही थी क्रिसमस की, और मेल्फॉय के ताने कि कैसे हैरी की फैमिली नहीं है, किसी को उसकी ज़रूरत ही नहीं है, या स्नेप ने कितनी बार हैरी और रॉन के points कम कर दिए। रॉन की ये मोहरें ना उसके दादाजी की हुआ करती थी और हैरी ने सीमस से उधार लिया था, जो उसे खुद राय देती थी कि यहाँ पे मत भेजो, वहाँ पे मत भेजो, बल्कि रॉन की मोहरों को उसकी आदत थी तो इसलिए वो कॉन्फिडेंट रहती थी। हैरी को ना पैरों के पास ही अपने गिफ्ट्स रखे हुए मिले थे, नीचे आकर के उसने नहीं देखा था और उसे सच तो ये था कि गिफ्ट्स की उम्मीद भी नहीं थी। हैरी ने पहला गिफ्ट हैग्रिड का खोला था जिसके अंदर से फ्लूट निकला था, जिसकी उसने बाद में यूज़ भी किया था। डर्सलीज ने भी उसे एक कॉइन भेजा था जिसको देख के रॉन बहुत इंप्रेस हो गया था और हैरी ने वो कॉइन उसे ही दे दिया था। मिसेस वीजली ने उसे भी ग्रीन रंग का स्वेटर भेजा था और घर की बनी हुई कैंडीज भेजी थी। फिर उनके रूम में ना फ्रेड और जॉर्ज और पर्सी भी आ जाते हैं और सब साथ में बैठ के खाना वाना खाते हैं। मतलब हैरी ने आज तक अपनी लाइफ में इतना अच्छा लंच नहीं किया था और बहुत ही स्ट्रॉन्ग पटाखे भी चलाए थे जिसमें से जिंदा जिंदा चीज़ें निकलती थी, जैसे जिंदा चूहे निकले, कुछ किट्स निकली। हैरी को अपने खुद की मोहरें भी मिल गई थी उसी में ही। शाम को सबने स्नो फाइट भी की थी और उसके बाद फिर बहुत अच्छा डिनर करने के बाद सब सोने चले गए थे, पर फिर हैरी अपना चोगा लेके निकल गया था। मिरर ऑफ एरिसेट, पता है मिरर ऑफ एरिसेट पहली बार मुझे समझ में ही नहीं आया था कि क्या है, बाद में समझ में आया कि ये उल्टा पढ़ो तो डिज़ायर बनता है, फिर वो पूरा सेंटेंस भी उल्टा पढ़ो तो वो बन जाता है कि मैं तुम्हारी ख्वाहिश दिखाती हूँ। एक्चुअली हैरी ने ना सिर्फ अपने मम्मी पापा को नहीं देखा था, उसने पूरा खानदान देखा था अपना उसमें। और वो रॉन को अगले दिन ले जा करके दिखाता है कि मेरे को ऐसा ऐसा मिरर मिला है, उसी दिन नहीं दिखाता। दोनों वहाँ पे धक्का मुक्की भी करने लगते कि मुझे देखने दो, मुझे देखने दो। हाँ, Dumbledore एक्चुअली बुक में उसके पास आकर के बैठ जाते हैं और हैरी के पूछने पर कि Dumbledore को मिरर ऑफ एरिसेट में क्या दिखता है, Dumbledore कहते हैं कि उनको दिखता है कि कोई उन्हें नए सॉक्स गिफ्ट कर रहा है। हालांकि हैरी को लगता है कि उसने बहुत पर्सनल क्वेश्चन पूछ लिया था। हैरी को ना बहुत दिनों तक अपने मम्मी पापा के बहुत बुरे बुरे सपने आते रहते थे, इस कारण बहुत परेशान रहता था। पर फिर दूसरा क्विडिच मैच आने वाला था तो वो उसकी जमकर प्रैक्टिस करता था, तो उसके बाद वो इतना थका हुआ होता था कि उसको अच्छी नींद आती थी। एक्चुअली मैलफॉय ना नेविल को बहुत ज़्यादा बुली भी करता था, तो वो उसके ऊपर पैर बांधने वाले शाप का प्रैक्टिस करता है।
तो जब वो रॉन और हरमाइनी और हैरी के पास जाता है तो वो उसको समझाते हैं कि नेविल तुम मेलफॉय का सामना करो, तुम अकेले बारह मेलफॉय के बराबर हो। और वो रोता है तो उसको चुप कराने के लिए हैरी उसको अपना लास्ट बचा हुआ जो हरमाइनी ने उसे क्रिसमस पे गिफ्ट किया था वो चॉकलेट फ्रॉक देता है। और उसमें से फिर से उसे Dumbledore वाला कार्ड मिलता है और तब उसको रियलाइज़ होता है उसने निकलस फ्लमेल का नाम कहाँ पढ़ा था। और फिर हरमाइनी को ध्यान आ जाता है और वो लोग लाइब्रेरी जाते हैं। और जो अब जो मैच होता है क्विडिच का, उसमें रेफरी स्नेप बनता है और इन लोगों को लगता है कि उसके मन में दुष्ट इच्छा जागी है और वो ज़बरदस्ती क्योंकि ग्रिफिंडोर के points कम भी कर रहे थे, पर हैरी बहुत ही जल्दी स्निच पकड़ लेता है। मतलब सब बोलते हैं कि शायद ये रिकॉर्ड है कि इतनी जल्दी किसी ने स्निच पकड़ा हो। और जबकि उस दौरान मेलफॉय रॉन और नेविल का मजाक उड़ा रहा होता है और उन लोगों में लड़ाई हो जाती है और गुत्थम गुत्था हो जाता है उनका। अब ना एग्ज़ाम्स आने वाली होती है तो सब रिवीजन कर रहे होते हैं, मतलब मेन तो हरमाइनी रिवीजन कर रही होती है और सबको फोर्स भी कर रही होती है कि तुम भी करो। एक्चुअली वो ना इसी रिवीजन के कारण लाइब्रेरी में बैठे होते हैं जहाँ उन्हें हैग्रिड दिखता है लाइब्रेरी में। और जब वो जाके देखते हैं कि वो क्या पढ़ रहा था तो देखते हैं कि वो ड्रैगन्स के ऊपर बुक पढ़ रहा था। और फिर वो उसके हट पे जाके पूछते हैं कि वो कर क्या रहा है। वहाँ पे दिखा है ड्रैगन उसी दिन ही अंडे में से बाहर आ गया है। एक्चुअली उसी दिन नहीं आता, वो लोग वहाँ पे जाते हैं, ड्रेक को देख लेता है पर वो ड्रैगन को निकलता हुआ नहीं देखता, पर उसको पता तो चल ही जाता है, इसलिए वो बहुत खुशी खुशी घूमता रहता था। नॉर्बर्ट कुछ दिन बाद पैदा होता है और ये लोग जा करके उसको खाना वाना भी खिलाते थे और वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था। और ड्रैगन को रखना इलीगल भी था और हैग्रिड उसको हटाने के लिए रेडी भी नहीं था। तो तब हैरी दिमाग लगाता है कि ऐसा किया जा सकता है कि रॉन का जो भाई है चार्ली, जो रोमानिया में ड्रैगन्स पे ही पढ़ाई कर रहा है, तो क्यों ना उसके पास नॉर्बर्ट को भिजवा दिया जाए। और फिर वो लोग लेटर वगैरह लिखते हैं चार्ली को और चार्ली रिप्लाई कर देता है कि ठीक है मेरे दोस्त आएंगे सैटरडे को तो उनको दे देना नॉर्बर्ट को। पर इस दौरान क्या होता है, एक बार रॉन जाता है खाना खिलाने के लिए नॉर्बर्ट को और नॉर्बर्ट उसको काट लेता है और उसके हाथ में फफोले से पड़ जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो उसको हॉस्पिटल जाना पड़ जाता है। और ड्रेको उसका मजाक उड़ाने के लिए हॉस्पिटल में जाता है और बोलता है कुछ भी बताया तो मैं बता दूंगा ड्रैगन है। तो रॉन कुछ बोल भी नहीं पाता और वो उसकी बुक ले जाता है और वो बुक में एक्चुअली वो लेटर होता है जो चार्ली ने भेजा था कि मेरे दोस्त आ रहे हैं सैटरडे को, उनको दे देना। तो बेसिकली क्योंकि रॉन के हाथ में तो लगी हुई थी तो हैरी और हरमाइनी जाते हैं नॉर्बर्ट को देने के लिए और वो इतने खुश होते हैं नॉर्बर्ट को देख के कि वो भूल जाते हैं और अपना जो इनविजिबिलिटी क्लोक रहता है वो ऊपर ही छोड़ आते हैं। और जब वो वापस लौट रहे होते हैं तो वहाँ पे मैकगोनिकल होती हैं, वहाँ पे फिल्च होता है, यानी ड्रेको ने बता दिया था कि हैरी लोग सैटरडे के दिन वहाँ पे जाएंगे, पर इस कारण क्योंकि वो खुद चुप के घूम रहा था तो वो भी पकड़ा जाता है। और नेविल जिसने सुन लिया था कि ड्रेको जा रहा है उनको फंसाने के लिए और कुछ ड्रैगन की बात हो रही है, तो वो हैरी और हरमाइनी को वार्न करने के लिए जा रहा होता है तो वो भी पकड़ा जाता है। तो बेसिकली जो डिटेंशन होता है वो रॉन, हैरी और हरमाइनी को नहीं होता, बल्कि हैरी, Hermione, Neville और Draco को होता है।
Detention will find you hanging by your thumbs in the dungeon.
और इतने सारे मार्क्स जो कम हो जाते हैं इस कारण ग्रिफिंडोर के साथ साथ दूसरे हाउस के लोग भी हैरी लोगों पे बहुत नाराज़ होते हैं कि इनकी बेवकूफ़ी के कारण अब स्लिथरिन जीत जाएगा, जो किसी को भी बर्दाश्त नहीं था। कोई भी हैरी से बात नहीं कर रहा था, या तो कि उसकी टीम के लोग भी उसको बस सीकर सीकर करके बुलाते थे। फिर एनुअल एग्जाम आ जाते हैं, सब उसमें बिजी हो जाते हैं, तो धीरे धीरे थोड़ा डाइल्यूट हो जाता है हैरी के साथ जो सबका बुरा बिहेव था। एग्जाम लिखने के लिए ना उन्हें स्पेशल क्विल दिया जाता है जो एंटी चीटिंग वाला होता है कि आप चीटिंग नहीं कर सकते।
इसके अलावा उनके प्रैक्टिकल्स भी होते हैं जो काफ़ी इंटरेस्टिंग होते हैं, उन्हें प्रैक्टिकली चीज़ें करके दिखानी पड़ती है कि उन्होंने साल भर क्या सीखा। और लास्ट एग्ज़ाम के टाइम पे तो हैरी के सिर में बहुत ज़्यादा दर्द भी होने लगता है, उसके जो निशान होता है उसमें। हैग्रिड हमेशा से थोड़ा इनोसेंट सा है। अच्छा, यहाँ पे निकलने से पहले ना हैरी वो फ्लूट भी ले लेता है जो हैग्रिड ने उसे दिया था, और उसी से ही एक्चुअली वो लोग फ्लफ़ी को सुलाते हैं। यार ये बहुत गलत बात है। माना हरमाइनी को याद था कि डेविल स्नेयर से कैसे बचा जाता है, पर एक्चुअली हैरी ने आइडिया दिया था कि आग जलाओ, और वो तो लकड़ी ढूंढ रही थी, तो रॉन ने उसको बोला कि भाई तुम जादूगरनी हो या नहीं, अपने वॉन्ड का इस्तेमाल करो। और नहीं, ये जो कीज़ वाला जो था इसमें तीनों लोग उड़ते हैं, अकेला हैरी नहीं उड़ता, तीनों उड़ते हैं और चाबी को घेरते हैं और फिर पकड़ते हैं। हाँ, ये वाला तो पूरा रॉन ने जिताया था और बेहोश हो गया था। अच्छा, इसके बाद ना एक स्टेज और था, एक टास्क और था, वो था पोशन वाला। वो हरमाइनी पूरा सॉल्व करती है, वो रिडल होता है और उसको हरमाइनी सॉल्व करती है, पर एक ही इंसान आगे जा सकता था, एक इंसान को पीछे जाना पड़ता। तो हरमाइनी वापस चली जाती है, रॉन को उठा करके ले जाती है और हैरी आगे बढ़ जाता है। अच्छा, एंड में ना हैरी भी मरने को था, पर Dumbledore आकर के बचा लेते हैं। मूवी में दिखाया नहीं कि वो बचा कैसे, Dumbledore आके बचा लेते हैं। और क्विरल इसलिए मरता है क्योंकि Voldemort ने उसके शरीर को छोड़ दिया था। अच्छा, Dumbledore के बाद ना हरमाइनी और रॉन भी हैरी से हॉस्पिटल में ही मिलने के लिए आते हैं। फिर इसके बाद हैग्रिड भी आता है जो बेचारा बहुत फूट फूट के रोता है, और वो फोटो वाली जो एल्बम रहता है वो यहीं पे ही दे के जाता है। आई लव ड्रेको का expression here, so cute. Actually book यहीं पे ख़त्म नहीं होती, इसके बाद बताया कि कैसे इनके एंड एग्ज़ाम का रिजल्ट भी आ जाता है, सब पास हो जाते हैं। ऑब्वियसली हरमाइनी टॉप करती है। फिर इसके बाद इनको लेटर दिए जाते हैं कि आपको स्कूल से बाहर जादू करने की इजाज़त नहीं है। फिर उसके बाद ये लोग वापस इनके सामान पैक हो जाते हैं, ये लोग किंग्स क्रॉस स्टेशन चले जाते हैं। रॉन इनवाइट करता है कि हैरी और हरमाइनी को कि तुम गर्मी की छुट्टियों में मेरे घर आना। सब लोग हैरी को बाय करते हैं और मिसेस वीजली एक्चुअली लेने के लिए आती है रॉन और बाकी लोगों को जीनी के साथ, और जीनी इशारे करती रहती है कि वो देखो Harry Potter है, मैं जाके उससे बात कर लूँ। और फिर वर्नॉन भी एक्चुअली हैरी को लेने के लिए आते हैं वहाँ पे और बहुत ही रूडली बिहेव करते हैं। हालांकि मिसेस वीजली थोड़े अच्छे से बात करने की कोशिश करती है वर्नॉन से, पर वर्नॉन तो वर्नॉन है, तो वो गंदे तरीके से बात करते हैं। और हैरी जानता था कि वो वापस जहाँ पे जा रहा है वो बिल्कुल भी फेमस नहीं है, और पर इसी उम्मीद के साथ कि कुछ महीने के बाद वो फिर से Hogwarts में जाएगा, वो खुशी खुशी चला जाता है वर्नॉन के साथ। पर ना वो जाते जाते ये कह जाता है कि इस बार तो मैं डडली के खूब मज़े लूँगा, क्योंकि मुझे बाहर जादू करने की इजाज़त नहीं है, ये उसको थोड़ी पता है। और वहाँ पर फिर बुक ख़त्म होती है। तो मतलब हम कह सकते हैं बुक की और मूवी की एंडिंग थोड़ी अलग है। तो गाइज़ ये थी Harry Potter फर्स्ट मूवी की Rewatching novels पढ़ने के बाद। मुझसे अगर कोई पॉइंट मिस हो गए हैं तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं जल्दी नए वीडियो के साथ वापस आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।